तो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। Pensioners, family pensioners as well as कर्मचारियों के लिए बड़ी अपडेट लेकर आ मैं आया हूँ मैं। पेंशन भोगियों को बड़ी सौगात मिली है। आपको नई एरिया टेबल दिखाने वाला हूँ, नए बेसिक के साथ में पेंशन रिवीजन कितना हुआ, सारी चीज़ें अपडेट देने वाला हूँ मैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए। और साथ ही साथ ये जो मैं एरिया टेबल आपको पूरा दिखाने वाला हूँ वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से सीधा जाके वहाँ से डाउनलोड भी कर लीजिएगा। चलिए आपको और भी चीज़ें थोड़ी सी मैं डिटेल में बता दूँ क्या क्या इस वीडियो में होने वाला है। बेसिकली मैं अपने प्रीवियस वीडियोस में भी बताता रहा हूँ कि कैसे पेंशनर्स जिनको six fourth pay commission, fifth pay commission, six pay commission as well as seventh pay commission में जो पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स जो रिटायरमेंट हुए हैं उनको कितनी बेसिक पे मिल रही है, उनको कितनी नोशनल पे मिलेगी, 2016 पर कितनी मिलेगी, 2017 यानी कि सेवन सीपीसी लगने के बाद कितनी पेंशन मिलेगी, कितना एरियर्स मिलेगा, कितनी फैमिली पेंशन मिलेगी, सारी चीज़ें मैं अभी प्रीवियस वीडियोस में बताता रहा हूँ। अब जो है मैं आगे और भी उसी में ऐड कर रहा हूँ क्योंकि सारे पेंशनर्स हर एक लेवल अलग अलग लेवल पे में आते हैं, अलग अलग बेसिक उनको मिलती है, तो उसी के रिगार्डिंग जो है बहुत सारी चीज़ें इसमें और भी ऐड हुई हैं। तो पूरे वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है लेकिन आप वीडियो देखेंगे तो आपके जितने भी डाउट्स हैं, आपका एरियर्स को रिलेटेड, आपकी पेंशन को रिलेटेड, आपकी बेसिक को रिलेटेड, आपको सेवन सीपीसी में कितनी पेंशन मिलेगी, सारी चीज़ें एक ही वीडियो में कंप्लीट आपकी पूरी जो है वो सारी जो है डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। चलिए आपको सीधी पहली टेबल पर लेके चलते हैं। पहली टेबल जो है आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर भी आ रही है, टेबल नंबर ट्वेंटी है, जिसमें आप तीन तरह के पेंशनर्स अलग अलग होंगे जिनकी हम सारी चीज़ें बताएंगे, पे रेंज भी बताएंगे। एक जनवरी 2016 से जो नोशनल पे लगा उससे बढ़ने उसके बाद में, और साथ ही साथ जब रिवाइज्ड पेंशन हुई या रिवाइज्ड फैमिली पेंशन हुई या बोल सकते हैं कि जब सेवन सीपीसी लगा तो आपको कितनी पेंशन और कितनी फैमिली पेंशन मिलेगी, सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में जानेंगे। ये आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सबसे पहले ऐसे पेंशनर्स जिनकी बेस जो कि एक जनवरी उन्नीस सौ छियासी से इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे के बीच में रिटायरमेंट हुए हैं, और ऐसे पेंशनर्स जिनकी बेसिक पे जो है उस हिसाब से होगी जिस हिसाब से एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से इकतीस दिसंबर 2005 के बीच में रिटायरमेंट हुए हैं। तीसरा जो है बेसिक पे ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जो एक जनवरी 2006 से लेकर के इकतीस दिसंबर 2015 तक, और इसी बीच में अगर उनका पेंशनर्स जो रिटायरमेंट हुए हैं जो एक जनवरी 2006 से लेकर इकतीस दिसंबर 2015 के बीच में कितनी मिनिमम पेंशन मिलेगी, कितनी मैक्सिमम आपको पेंशन मिल सकती है, और साथ ही साथ एक जनवरी दो हज़ार से नोशनल पे लगने के बाद में रिवाइज रिवाइज्ड पेंशन या फैमिली पेंशन कितनी होगी अगर वो अप्लीकेबल होगी, साथ ही साथ रिवाइज्ड पेंशन और फैमिली पेंशन एक जनवरी 2016 से कितनी लगेगी, सारी हम इस टेबल में जानेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा सारी चीज़ें। ऐसे पेंशनर्स जो सबसे पहले टेबल में दिखाई दे रहा है, जिनकी बेसिक पे चौदह सौ रुपये है और उनको चौदह सौ रुपये मिलेंगे। पहला जो है ये लेवल सिक्स की हम बात कर रहे हैं। दूसरे में बात करते हैं एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के इकतीस दिसंबर 2005 के बीच में उनकी जो पेंशन थी मिनिमम वो पाँच हज़ार रुपये थी। और बेसिक पे ऐसे पेंशनर जो 2006 से लेकर के 2015 के बीच में आए उनको जो है तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये जो है मिनिमम पेंशन उनको मिली। और अगर 2006 से 2015 के बीच में जो पेंशन रिटायरमेंट हुए थे अगर उनके पे रेंज पर लेकर चले तो मिनिमम जितनी है उतनी ही रहेगी, लेकिन मैक्सिमम जो हो जाएगी आपकी पेंशन वो तेरह हज़ार सात सौ सत्तर रुपये होगी। और अगर उस पर नोशनल पे एक जनवरी 2016 के हिसाब से लगता है तो आपकी जो पेंशन होगी वो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये आपको मिलेगी। और अगर वहीं हम रिवाइज्ड पेंशन या इन्हांस्ड फैमिली पेंशन की बात करें जो कि एक जनवरी 2016 से लागू होगा तो वो जो है अगर उन पर एप्लीकेबल होगा तो सत्रह हज़ार सात सौ रुपये बेसिक पेंशन मिलेगी। साथ ही साथ आप बात करें रिवाइज्ड पेंशन फैमिली पेंशन की, और जो कि एक जनवरी 2016 से लागू हुई है उनको दस हज़ार छः सौ बीस रुपये उनको पेंशन के रूप में दिए जाएंगे। आगे आप देख सकते हैं इसी में ऐसे पेंशनर्स आप तीसरा नंबर की कॉलम देख सकते हैं जिनमें उन्नीस सौ छियासी से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे के बीच में चौदह सौ अस्सी रुपये मिलेंगे। लेवल मैं इसमें कॉलम नंबर थ्री दिखा रहा हूँ। एक सौ उन्नीस सौ छियानवे से लेकर दो हज़ार पाँच के बीच में बेसिक पेंशन पाँच हज़ार रुपये है। दो हज़ार छः से लेकर इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह के बीच में तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये है। और अगर हम बात करते हैं मिनिमम की तो तेरह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये उनको मिनिमम पेंशन के रूप में मिलेंगे। साथ ही साथ अगर हम मैक्सिमम पेंशन की बात करें बेसिक की तो चौदह हज़ार दो सौ रुपये उनको मिलेंगे। और अगर उन पर नोशनल पे एक जनवरी दो हज़ार सोलह के लगाया जाता है तो टोटल पेंशन जो बनेगी वो छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये बनेगी, यानी कि thirty six thousand five hundred rupees. अब रिवाइज्ड पेंशन या और और रिवाइज्ड फैमिली पेंशन की बात करें, अगर उन पर एक जनवरी 2016 से लागू होती है तो अट्ठारह हज़ार दो सौ पचास रुपये उनको बेसिक पेंशन, उनको रिवाइज्ड पेंशन या इन्हांस्ड पेंशन हो जाएगी। और साथ ही साथ बात करें रिवाइज्ड पेंशन या फैमिली पेंशन की, जो कि एक जनवरी 2016 से लागू भी होगी तो उसमें दस हज़ार नौ सौ पचास रुपये उनको दिए जाएंगे। ये आपने देखा लेवल सिक्स की बात, लेवल सिक्स की बात कर रहे हैं। अब लेकर चलते हैं आपको लेवल सेवन पर। इसमें और भी लेवल सिक्स में और भी अलग टेबल है, आप देख सकते हैं ये भी लेवल सिक्स की ही टेबल है, इसमें सेम वही चीज़ें हैं, मिनिमम मिनिमम मैक्सिमम देख सकते हैं, नोशनल पे देख सकते हैं। अब हम लेवल सेवन पर लेके चलते हैं, सेम सारा उसमें भी है, डेटा अलग है, और आप अगर लेवल सेवन में आते हैं तो उसी हिसाब से इसमें सारी चीज़ें इसमें आप देख सकते हैं।
अब देख सकते हैं बेसिक पे जो उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ पंचानवे के बीच में, जिनकी बेसिक तेईस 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 सौ पचहत्तर रुपये और ऐसे पेंशनर्स जिनकी बेसिक पे नाइन्टी सिक्स से लेकर टू थाउजेंड फाइव है, सात हज़ार चार सौ पचास रुपये यानी seven thousand four hundred fifty rupees. अगर बेसिक पे की बात करें तो 2006 से लेकर 2015 के बीच में है तो अट्ठारह हज़ार चार सौ साठ रुपये बेसिक के रूप में उनको मिलेंगे। और अगर मिनिमम की बात करें, वहीं जो एक 2006 से लेकर के 2015 के बीच में है तो सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये उनको मिनिमम मिलेंगे। वहीं मैक्सिमम की बात करें, एक जनवरी 2006 से लेकर के इकतीस दिसंबर 2020 के बीच में तो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये उनको मिलने वाले हैं। वहीं अगर हम नोशनल पे की बात करें तो सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये उनको एक जनवरी दो हज़ार सोलह से मिलने वाले हैं। वहीं अगर हम रिवाइज्ड पेंशन, रिवाइज्ड या फिर बोल सकते हैं इन्हांस्ड फैमिली पेंशन की बात करें, जो कि एक जनवरी 2016 से लागू होगी, तो उनको ये सारी चीज़ जो होने पर, ऐड होने पर तेईस हज़ार आठ सौ रुपये मिलेंगे। और रिवाइज्ड फैमिली पेंशन की बात करें हम, जो कि एक जनवरी 2016 से लागू होगी, तो चौदह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये उनको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपने देखी है, टेबल भी सारी इंपॉर्टेंट टेबल्स हैं। अब एक और टेबल ले लेते हैं जो कि लेवल सेवन में ही आती है। तो लेवल सेवन में आप देख सकते हैं इकतीस सौ एक जनवरी उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ पंचानवे के बीच में जो आते हैं उनकी बेसिक पेंशन तेईस सौ पचहत्तर रुपये। ऐसे पेंशन जो एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से इकतीस दिसंबर दो हज़ार पाँच के बीच में आते हैं तो उनकी बेसिक पेंशन चौहत्तर सौ पचास रुपये है। दो हज़ार छः से लेके दो हज़ार पंद्रह के बीच में आप देख सकते हैं अठारह हज़ार चार सौ साठ रुपये है। और अगर उनका पे रेंज जो है एक जनवरी 2006 से इकतीस दिसंबर 2015 के बीच में और मिनिमम उनको सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये मिलेंगे। वहीं मैक्सिमम की बात करें तो अठारह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये उनको मिलने वाला है। और अगर नोशनल पे की बात करें तो सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये मिलेंगे। साथ ही साथ revised pension, revised family pension की बात करें एक जनवरी 2016 से तेईस हज़ार आठ सौ रुपये मिलेंगे। और रिवाइज्ड फैमिली पेंशन की बात करें तो तेरह हज़ार आठ सौ साठ रुपये उनको मिलने वाले हैं। ये सब आप अपना भी देख पाएंगे खुद से ही। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी टेबल डाल दूंगा। बेसिकली जो टेबल्स हैं वो वन से लेकर के फोर्टी फोर तक की पूरी टेबल्स हैं, जिसमें आपकी बेसिक, आपकी रिवाइज्ड, आपकी नोशनल पे, आपकी रिवाइज्ड फैमिली पेंशन, रिवाइज्ड सारी जितने भी सारी चीज़ें इसमें अपडेट हो सकती हैं वो सारी चीज़ें अपडेट हुई हैं इसमें आपके ग्रेड पे के हिसाब से, आपके लेवल के हिसाब से, आपके पे कमीशन जैसे कि fourth pay commission, fifth pay commission, six pay commission और सेवन्थ पे कमीशन, सारे पे कमीशन बहुत इजीली दे गए हैं। आप कमेंट बॉक्स में यस लिख कर लिखिएगा, आपको वहाँ से सारी डाउनलोड मिल जाएंगी। इजीली आप अपना सारी चीज़ें देख सकते हैं, जो भी इसमें जो भी।